एवरीवन, आज हम कर रहे हैं Kohlberg theory of moral development. तो सबसे पहले moral development होता क्या है, ठीक है। जब भी हमारी मॉरल रीजनिंग के अंदर चेंज आता है तो उसको हम moral development कहते हैं। And what is the moral reasoning? तो according to Kohlberg moral reasoning means जो भी हमारी जजमेंट होती है किसी भी चीज़ के लिए कि वो चीज़ राइट है या रॉन्ग है। और अकॉर्डिंग टू कोलबर्ग ये हमारी राइट और रॉन्ग की डेफिनेशन है विद the age क्या होती है, चेंज होती है, ठीक है। इसी को ही उसने मॉरल रीजनिंग कहा है, ठीक है। जो भी हमारा थिंकिंग प्रोसेस है, ओके, राइट और रॉन्ग का, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम किसी पर्टिकुलर एज में किसी चीज़ को गलत कहते हैं और आगे जाकर जब हम बड़े होते हैं तो उसी चीज़ को हम कहते हैं कि नहीं नहीं ये चीज़ सही है। तो ये हमारा क्या है, विद the age हमारे सोचने की जो शक्ति है किसी भी चीज़ के लिए कि वो गलत है या सही है वो बदलती रहती है, ठीक है। तो उसके बदलने को ही उसको क्या कहते हैं, मॉरल रीजनिंग कहते हैं। और उसके बदलने को, उस चेंजेस को क्या कहते हैं, मॉरल रीजनिंग के डेवलपमेंट कहते हैं, moral development, ओके। तो अब जो ये कोलबर्ग वो है कौन, वो कोलबर्ग जो है वो एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट हैं, ठीक है, जिनका जन्म जो है वो कब हुआ, 1927 के अंदर न्यूयॉर्क के अंदर हुआ। इसके अलावा ये पियाजे से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे, जैसे कि पियाजे ने अपनी थ्योरी के अंदर स्टेजेस के अंदर बच्चों की एज के अकॉर्डिंग चीज़ों को डिफाइन किया है, उसकी मेंटल एबिलिटी को शो किया है। तो उसी से इंस्पायर होकर कोलबर्ग ने भी सेम ही ऐसे ही स्टेजेस के अंदर, मतलब उन्होंने नेम अलग दिए हैं लेकिन वैसे ही एजेस के अंदर स्टेजेस को डिवाइड करा, ठीक है। इनकी जो ये आ, हमारी जो डेवलपमेंट थ्योरी है कोलबर्ग की, ये एक हाइंस डायलेमा के ऊपर डिपेंड करती है। एक्चुअली में इन्होंने कोलबर्ग ने बहुत सारी स्टोरीज़ दी थी अपनी थ्योरी को समझाने के लिए, लेकिन उसमें जो फेमस है वो ये हाइंस डायलेमा है। इसको हम समझेंगे कि ये क्या है, ठीक है। तो ये यूरोप में रहने वाला एक व्यक्ति था, इसके ऊपर है। तो इसी स्टोरी के बिहाफ पे उन्होंने क्या किया, तीन लेवल के अंदर अपनी थ्योरी को डिवाइड किया, जो कि आगे सिक्स स्टेजेस के अंदर डिवाइड होती है। मतलब प्रत्येक जो लेवल है वो आगे टू पार्ट्स के अंदर स्प्लिट हो जाता है। तो इसको देखते हैं। हमारे पास कोलबर्ग की थ्री लेवल्स जो कि उसने अपनी थ्योरी के अंदर दिए और जो फर्दर टू टू स्टेजेस के अंदर डिवाइड हो रहे हैं। तो जो टोटल स्टेजेस हैं वो हमारे पास सिक्स हैं और लेवल कितने हैं, थ्री हैं। एक एक लेवल को हम समझेंगे। यहाँ पर मैं ओवरऑल व्यू दे रही हूँ आपको कि कैसे इसने एजेस के अंदर सारी स्टेजेस को डिवाइड किया है। जैसे कि पियाजे ने अपनी स्टेजेस को एजेस के अंदर डिवाइड किया था, उसी से इंस्पायर होकर उसने ये इसको एजेस के अंदर डिवाइड करा है। और इसको हम अभी समझते हैं, लेकिन उससे पहले हमें हाइंस डायलेमा की जो स्टोरी है उसको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि कैसे उसके उस स्टोरी को लेकर वो इस स्टेजेस को एक्सप्लेन करना चाहता है कि बच्चे की थिंकिंग विद the age कैसे चेंज होती रहती है। क्वेश्चन एक होगा लेकिन उनकी जो राइट और रॉन्ग का प्रोसेस है वो कैसे चेंज होता है उसको हम समझेंगे। हमारे पास हाइंस डिलेमा, हाइंस डिलेमा में क्या है कि एक व्यक्ति है हाइंस, जिसकी वाइफ जो है वो कैंसर से मर रही है और उसको एक विशेष प्रकार के ड्रग की ज़रूरत है जिसे रेडियम कहा गया। तो वो वहाँ के ही साइंटिस्ट, एक टाउन, उनके ही टाउन के अंदर एक साइंटिस्ट है जिसके पास वो ड्रग अवेलेबल है और कहीं पे भी वो अवेलेबल नहीं है। तो वो लेकिन इतना ज़्यादा उसको हाई चार्ज कर रहा है कि हाइंस वो देने में समर्थ नहीं है और उसका सिर्फ हाफ ऑफ कॉस्ट उसके पास है। तो उसको बहुत रिक्वेस्ट करता है, वो उसको प्रॉमिस भी करता है कि वो उसको बाद में रिटर्न कर देगा सारे पैसे, लेकिन वो उसकी एक बात भी नहीं मानता, उसकी एक रिक्वेस्ट को भी एक्सेप्ट नहीं करता।
तो इन द एंड उसके पास कोई चारा नहीं रहता हाइंस के पास, और वो क्या करता है, चोरी करता है उसी के घर पे, और वो जो स्टील कर लेता है उस मेडिसिन को पर्टिकुलर। तो यहाँ पे कोहलबर्ग जो है वो क्वेश्चन अराइज करता है डिफरेंट एजेस के बच्चों के सामने कि उसने ये सही करा, मतलब जो चोरी करके उसने ये आ, क्या कहते हैं चुराई है ड्रग, वो क्या सही है। तो डिफरेंट एज का जो बच्चा है उसकी राइट एंड रॉन्ग का प्रोसेस कैसे चेंज होता है वही हम इसकी स्टेजेस के अंदर समझने वाले हैं। तो देख, तो अब सबसे पहले हमारे पास प्री कन्वेंशनल स्टेज जो कि लेवल फर्स्ट है हमारा, ठीक है, ये फर्दर टू पार्ट्स के अंदर स्प्लिट हो रहा है। तो इसमें सबसे पहला जो है टू टू फोर ईयर के बच्चे को जब उसने ये क्वेश्चन पूछा तो उसके अकॉर्डिंग जो जो स्टेज का जो ये नेम है वो क्या है, obedience and the punishment orientation, ठीक है। इस उम्र के अंदर बच्चा जो है उसको लगता है, उसकी थिंकिंग क्या होती है सबसे पहले कि अगर जिस काम को करते हुए उसको पनिशमेंट मिल रही है अकॉर्डिंग टू चाइल्ड, वो काम जो है गलत है। मतलब जिस काम को करके आपको डांट मिल रही है, मार मिल रही है, वो काम मतलब क्या है, गलत है according to two to four year child, ठीक है। और जिस काम को करके आपको रिवॉर्ड मिल रहा है वो काम क्या है, राइट है, ओके। तो इसलिए उसको ऐसा लगता है, एक टू टू फोर ईयर के बच्चे को ऐसा लगता है कि जो हाइंस ने करा वो क्या है, गलत है, क्योंकि उसको इस काम के लिए पनिशमेंट मिलेगी, उसको जेल जाना पड़ेगा, उसने चोरी करी है, ओके। तो इसलिए उसको क्या मिलेगी, पनिशमेंट मिलेगी। तो according to two to four year child अगर काम के लिए पनिशमेंट मिलती है तो वो काम गलत है। तो इसलिए वो क्या कहता है, एक दो से चार साल का बच्चा क्या कहेगा कि हाइंस जो था वो यहाँ पे गलत था, उसको चोरी नहीं करनी चाहिए थी। ऐसे ही फिर वो अपनी नेक्स्ट स्टेज के अंदर कहता है कि प्री कन्वेंशनल स्टेज के अंदर ही सेकंड जो इंडिविजुअलिज्म एंड द एक्सचेंज, ठीक है, जो कि बच्चा जब दो से सात साल का हो जाता है तो उसकी थिंकिंग के अंदर थोड़ा चेंज आता है। वो कहता है कि according to child we feel good by doing something, वो एक्ट क्या होता है, राइट होता है। कोई भी काम जिसको फील करके हमें अच्छा अच्छा लग रहा है, अच्छा महसूस हो रहा है, वो काम सही है, ओके। और इसी स्टेज के अंदर बच्चे की थिंकिंग में एक और चेंज आता है, वो कहता है कि अगर आप मेरे लिए कुछ कर रहे हो तभी मैं आपके लिए कुछ करूँगा, if you do for me then I will do for you, ठीक है। तो ये स्टेज होती है। तो ये दो प्रकार की थिंकिंग शो करती है कि बच्चे की जो यहाँ पे थिंकिंग प्रोसेस है राइट एंड रॉन्ग की, वो ये हो जाती है कि अगर वो काम करके उसको संतुष्टि मिल रही है, वो काम करके वो अच्छा फील करेगा, तो इसका मतलब हाइंस ने बिल्कुल सही करा, ठीक है। वो जो उसने मेडिसिन को चुराया है तो वो उसके लिए सही है, ओके। तो ये यहाँ पे इसकी थिंकिंग प्रोसेस के अंदर यहाँ पे क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, रॉन्ग से वही चीज़ क्या हो जाती है, राइट हो जाती है। हमारे पास लेवल टू जो कि कन्वेंशनल स्टेज के नाम से जाना जाता है, जो कि फर्दर आगे टू पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो रही है। जो फर्स्ट है वो है good interpersonal relationship and second maintaining social order. तो यहाँ पे जो बच्चा है वो दस, अब आठ साल का हो गया, आठ से दस साल के बीच का बच्चा जो है उसकी ये थिंकिंग रहती है। उसकी क्या थिंकिंग रहती है कि अगर कोई भी चीज़ वो अपनी फैमिली या फ्रेंड के अकॉर्डिंग कर रहा है, ठीक है, और उससे उसका रिलेशनशिप बेटर हो रहा है, कोई भी चीज़ करके उसका रिलेशनशिप अपनी फैमिली या फ्रेंड्स के साथ बेटर हो रहा है, तो वो चीज़ क्या होती है, वो राइट होती है। चाहे वो चीज़ रॉन्ग है तब भी वो चीज़ क्या है, राइट है। मतलब वो रॉन्ग को भी राइट कहता है अगर उसका रिलेशनशिप वहाँ पे क्या हो रहा है, अच्छा हो रहा है तो। तो अब इस स्टेज में क्या होगा कि हाइंस वॉज राइट और रॉन्ग डिपेंड करता है कि उसके फैमिली और फ्रेंड्स के उसके ऊपर क्या व्यूज़ हैं। ओके, मीन्स कि उसकी वाइफ जो है वो इस चीज़ को पहले एक्सेप्ट कर रही है या नहीं है। मतलब अगर उसने वो जो चोरी करी है, अगर उसकी वाइफ इस चीज़ को एक्सेप्ट करती है और वो खुश है तो इसका मतलब वहाँ पे हाइंस जो है वो राइट है। अगर उसकी फैमिली उसको एक्सेप्ट नहीं करती, उसके बच्चे एक्सेप्ट नहीं कर रहे, फ्रेंड्स एक्सेप्ट नहीं कर रहे, इसका मतलब हाइंस जो है वहाँ पे रॉन्ग है। मतलब इस चीज़ के अकॉर्डिंग फैमिली पे डिपेंड करता है कि वो आपको कैसे एक्सेप्ट कर रहे हैं और आपके रिलेशनशिप वो पर्टिकुलर चीज़ करने के बाद कैसे होंगे। ओके, तो बच्चे की थिंकिंग यहाँ पे किस पे डिपेंड करती है, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स पे। फिर जो है नेक्स्ट स्टेज, इसके अंदर क्या मेंटेनिंग सोशल ऑर्डर। इसके अंदर बच्चा जो है जब 10 से 13 साल का हो जाता है तो उसके अंदर क्या चेंजेस आते हैं कि वो रो-, रूल और रेगुलेशन को बहुत इंपॉर्टेंस देता है कि सोसाइटीज़ के लॉज, ठीक है, क्योंकि बहुत सारा वो पढ़ लेता है इस स्टेज के अंदर आके एसएसटी वगैरह, तो उसके अंदर जो भी लॉज है या रूल्स है तो उसके दिमाग में घुस जाते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग क्या है, वो किस चीज़ को प्रेफरेंस देता है कि जो सोशल रूल्स रेगुलेशन है अगर वो नहीं फॉलो किए जा रहे तो इस मीन्स वो आप गलत हो वहाँ पे। मतलब अकॉर्डिंग टू 10 से 13 साल के बच्चे के अकॉर्डिंग जो हाइंस था वो गलत था क्योंकि उसने रूल को फॉलो नहीं किया, रूल को ब्रेक करा, ठीक है। कन्वेंशनल स्टेज जो कि 13 से 18 साल के बच्चे और 18 से अबव साल के बच्चे के लिए आती है, जिसमें सबसे पहले हमारे पास social contract and individual right और फिर है यूनिवर्सल प्रिंसिपल। तो social contract and individual right के अंदर बच्चे की थिंकिंग, जो 13 से 18 साल का बच्चा है उसकी थिंकिंग क्या हो जाती है कि a person prefer his own thinking in this age and forget the rule and laws. Okay, इसमें बच्चा जो थोड़ा ईगोसेंट्रिक हो जाता है, बच्चे को लगता है कि उसको राइट है कुछ भी बोलने का, उसको राइट है स्वतंत्रता से जीवन जीने का, ठीक है। तो इस एज में बच्चा जो कहता है कि सभी को अपना अपना राइट होता है कि उनको क्या करना है क्या नहीं करना है, रूल रेगुलेशन को बच्चा यहाँ पे भूल जाता है। तो इसके अकॉर्डिंग इस एज के अंदर बच्चा, इस एज का बच्चा कहता है कि हाइंस जो है वो क्या था, सही था, उसने अगर चोरी करी है तो वो सही है क्योंकि उससे किसी की जान बच रही है। फिर जो है यूनिवर्सल प्रिंसिपल, जो कि अब 18 साल से ऊपर के बच्चे की थिंकिंग क्या हो जाती है, वो डिपेंड करती है कि उसका प्रिंसिपल क्या है, मतलब वो लाइफ के अंदर क्या सिद्धांत रखता है। जैसे कि गांधी जी थे, यहाँ पे एक एग्जाम्पल्स दिए हैं मैंने टू, कि गांधी जी थे, उनके अकॉर्डिंग जो ट्रुथ है और नॉन वायलेंस है वो क्या चीज़ है, गलत है, ठीक है। ये उनका सिद्धांत था कि वो इसको कभी भी ब्रेक नहीं करेंगे। लेकिन किसी का सिद्धांत ये भी हो सकता है कि life is more important than the laws, कि जीवन जो है किसी भी कानून से ऊपर है, अगर किसी का, किसी की जान बचती है तो वो स-, सर्वप्रथम चीज़ है, ठीक है, कानून बाद में है। तो ये भी एक सिद्धांत है। तो दोनों सिद्धांत जो है वो अपनी जगह क्या है, राइट है।
को ये भी अपनी जगह राइट है, ये भी अपनी जगह राइट है। तो डिपेंड करता है हम पे या किसी पर्टिकुलर पर्सन पे कि वो किस तरह की विचारधारा रखता है, गांधी जी जैसी विचारधारा रखता है या इस तरह की विचारधारा रखता है, खुले विचारों वाली रखता है, तो उसके अकॉर्डिंग ही उसका राइट और रॉन्ग डिसाइड होगा, ठीक है। तो हाइंस जो है राइट है या रॉन्ग है डिपेंड करता है कि उस पर्टिकुलर बच्चे का प्रिंसिपल क्या है, ठीक है। मतलब जो भी 18 साल से ऊपर के बच्चे को क्वेश्चन पूछा जाएगा तो उसका आंसर राइट और रॉन्ग का आंसर कैसे देगा, अपने सिद्धांतों के अकॉर्डिंग देगा, ठीक है। अगर गांधी जी वाली विचारधारा है तो वो कहेगा कि हाइंस गलत था, और अगर उसकी विचारधारा थोड़ी फ्रीडम वाली है तो वो कहेगा कि हाइंस यहाँ पे सही था, ठीक है। तो ऐसी हमारी जो स्टेजेस है वो यहाँ पे ख़त्म होती है। इसके अलावा जो कोलबर्ग का कंक्लूजन है इस थ्योरी, तो इसका कंक्लूजन सबसे पहला अकॉर्डिंग टू कोलबर्ग ये निकलता है कि बच्चे की राइट और रॉन्ग की डेफिनेशन जो है विद द एज क्या होती है, चेंज होती रहती है, जिसको ही उसने moral development का। फिर वो कहता है कि not every one achieve the all level, सारे जो बच्चे हैं वो सेम लेवल्स को अचीव नहीं करते हैं, मतलब सबकी थिंकिंग इस तरह से पॉसिबल नहीं है कि चेंज हो, और अगर वो होती है तो हमेशा वो क्या होएगी, कभी भी जंप नहीं करेगी, वो स्टेप बाय स्टेप होएगी, ठीक है। With the age step by step जो है उसकी थिंकिंग के अंदर चेंज आएगा। और it is same across the culture, कहते हैं कि इसमें कल्चर का या लैंग्वेजेस का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। ये जो है, जो ये प्रोसेस है moral development का, ये चाहे कल्चर कैसा भी हो किसी का, ये सेम ही रहेगा सबके अंदर। सो, यहाँ पे हमारे कोलबर्ग की स्टेजेस कंप्लीट होती हैं। Thank you so much for watching. Keep like, subscribe and the share the channel. Thank you.